Hello friends, welcome to Dynamic classes. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Uttarkhand L T और LECTURER के एग्जाम में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड MCQ को, और जो कि इंपॉर्टेंट होंगे आप, आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, who is called a New England poet, यानी अ न्यू इंग्लैंड पोएट के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए है Charles Lamb, option B Robert Frost, option C Shakespeare और ऑप्शन डी विलियम हैजलेट। जिसका सही आंसर है वो है option number B Robert Frost, जो कि एक अमेरिकन राइटर हैं। और अमेरिकन राइटर होने के साथ साथ इनके बारे में जानने वाली बात यह है कि इन्होंने 4 पुलित्जर प्राइज़ जीते हैं, और 4 पुलित्जर प्राइज़ में से जो उनको फर्स्ट पुलित्जर प्राइज़ मिला वो इनके वर्क न्यू हैम्पशायर के लिए मिला, H E M P S H I R E, New Hampshire के लिए इनको मिला, जो कि इन्होंने कब लिखा था? 1924 में लिखा था। यानी टोटल इनको कितने पुलित्जर प्राइज़ मिले? 4 पुलित्जर प्राइज़ मिले, और पहला पुलित्जर प्राइज़ न्यू हैम्पशायर के लिए मिला था। अगर हम बात करूँ ऑप्शन नंबर ए की, यानी चार्ल्स लैम्ब की, तो जो चार्ल्स लैम्ब का स्यूडोनिम काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है, तो चार्ल्स लैम्ब का स्यूडोनिम है Elia, L E L I A, Elia इनका स्यूडोनिम है। और इसी के साथ साथ चार्ल्स लैम्ब जाने जाते हैं एक अपने बहुत ही फेमस वर्क के लिए जिसका नाम है dream children. Dream children Charles Lamb का एक बहुत ही फेमस वर्क है। और ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं आपके रोमांटिक एज से। रोमांटिक एज का मतलब 1798 से लेकर के 1837 तक। अब अगर मैं बात करूं ऑप्शन नंबर सी शेक्सपियर की, आप जानते होंगे ये शेक्सपियर की जो डेट ऑफ बर्थ है वो मेन इंपॉर्टेंट है। शेक्सपियर का जो बर्थ माना जाता है वो 1564 इनका बर्थ है। और इसी के साथ साथ शेक्सपियर जाने जाते हैं अपने 4 मेन ट्रेजेडीज के लिए, होकम एच ओ के एम यानी हैमलेट, ओथेलो, किंग लियर और मैकबेथ के लिए ये जाने जाते हैं शेक्सपियर। और शेक्सपियर के कैरेक्टर्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं इनके वर्क्स के। अगर मैं बात करूं विलियम हैजलिट की, तो विलियम हैजलिट को क्रिटिक्स क्रिटिक के नाम से भी English literature में जाना जाता है, क्रिटिक्स क्रिटिक, क्योंकि ये बहुत ही फेमस एसिस्ट, एसिस्ट भी रहे हैं और इसके साथ साथ राइटर तो ये थे ही। अगर मैं बात करूं ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं, तो ये एटीन सेंचुरी से बिलोंग करते हैं विलियम हैजलिट। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। क्वेश्चन नंबर 2 है, who introduce blank verse into England in sixteen century. Option है चौसर, सरे, वयाट और सिडनी। और तो जो इसका सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी, सरे को, सरे ने इंट्रोड्यूस किया था ब्लैंक वर्स को इंग्लैंड में सिक्सटीन सेंचुरी में। अगर मैं बात करूँ इसकी अदर ऑप्शन चौसर की, चौसर आपको पता है the father of English poetry भी इनको बोला जाता है। इसी के साथ साथ the father of English literature भी इन्हें बोला जाता है जॉफ्री चौसर को, जो कि जाने जाते हैं अपने बहुत ही फेमस वर्क किसके लिए, द कैंटरबरी टेल्स के लिए। इसके साथ साथ थॉमस वेयाट की अगर मैं बात करूँ तो थॉमस वेयाट को ये माना जाता है कि ये इटालियन सोनेट को इंट्रोड्यूस कराने वाले राइटर हैं। इटालियन सोनेट इन्होंने इंट्रोड्यूस कराई थी। इसी के साथ साथ टर्जा राइमा को भी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था। और अगर मैं बात करूँ इसके एक अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो वयाट ही वो थे जिन्होंने ओटावा राइमा को इंग्लैंड में इंट्रोड्यूस किया था। अब ये ओटावा राइमा क्या है? ये एक स्टेंजा की फॉर्म है जिसमें 8 लाइंस होती हैं। 8 लाइंस वाले स्टेंजा को हम लोग ओटावा राइमा बोलेंगे और 7 लाइंस वाले स्टेंजा को हम लोग क्या बोलेंगे, राइम रॉयल बोलेंगे। और 9 लाइन वाले स्टेंजा को हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेंसेरियन स्टेंजा बोलते हैं। S P E N C I A N, Spenserian stanza, R I N.
अगर मैं बात करूँ ऑप्शन नंबर डी यानी सिडनी की, फिलिप सिडनी जाने जाते हैं एक अपने बहुत ही फेमस ऐसे किसके लिए, द डिफेंस ऑफ पोइजी के लिए। इसी के साथ साथ सिडनी जाने जाते हैं मेनली एस्टोपेल एंड स्टेला के लिए। अभी एस्टोपेल एंड स्टेला क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पहला सोनेट सीक्वेंस है जिसमें कि 108 सोनेट और 11 सॉन्ग्स हैं। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। Who said classicism is health and romanticism is disease, ऐसा किसने कहा था? ऑप्शन है आपके पास Goethe, Arnold, Pope and doctor Johnson. तो जिसका सही आंसर है वो है गोथे ने ऐसा बोला था। अब अगर हम बात करूँ ऑप्शन नंबर बी यानी मैथ्यू अर्नोल्ड की, तो मैथ्यू अर्नोल्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट राइटर है English literature के, और मैथ्यू अर्नोल्ड को हम लोग सेज राइटर के नाम से भी जानते हैं। सेज राइटर भी मैथ्यू अर्नोल्ड को बोला जाता है। और ये कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं विक्टोरियन एज से। और मैथ्यू अर्नोल्ड के जो फादर थे थॉमस अर्नोल्ड, जो कि रग्बी स्कूल में प्रिंसिपल थे, R U G B Y Rugby school में प्रिंसिपल थे। अगर मैं बात करूँ मैथ्यू अर्नोल्ड के फेमस वर्क की, तो मैथ्यू अर्नोल्ड के फेमस वर्क में एक तो आपका आता है डोवर बीच, इसी के साथ साथ इनका एक दूसरा वर्क था द स्कॉलर्स जिप्सी और कल्चर एंड एनार्ची, जो कि एक बहुत ही फेमस वर्क है अर्नोल्ड का, कल्चर एंड एनार्ची। अब ये क्यों फेमस है? क्योंकि ये series है पीरियोडिकल एसेज की और ये पहली बार पब्लिश हुई थी क्रॉनिकल मैगजीन में। कौन सी मैगजीन में? कॉर्न हिल मैगजीन में, C O R N H I L L, Cornhill magazine में ये पहली बार पब्लिश हुई थी कल्चर एंड एनार्ची वाली इनकी पीरियोडिकल एसे की series. अब अगर हम बात करूँ मैथ्यू अर्नोल्ड की एक फेमस बायोग्राफी भी है, इससे भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैथ्यू अर्नोल्ड की फेमस बायोग्राफी का नाम क्या है? इनकी बायोग्राफी का नाम है truth about an author, truth about an author. अब हम बढ़ते हैं ऑप्शन नंबर सी यानी अलेक्जेंडर पोप की ओर। आपको पता होगा कि English literature में अलेक्जेंडर पोप के नाम की एक एज है जिसका दूसरा नाम अगस्टन एज भी है, और इसका जो टाइम पीरियड है आप मुझे कमेंट बॉक्स में अभी कमेंट करके बताएंगे। वैसे आप वीडियो को पॉज करके कमेंट करिए, मैं अभी अगस्टन एज का टाइम पीरियड यहाँ पे लिख रहा हूँ, जिसको हम लोग एज ऑफ पोप के नाम से जानते हैं, सेवनटीन हंड्रेड से लेकर seventeen hundred forty five. Doctor Johnson की अगर मैं बात करूं और पोप की अगर मैं वर्क की बात करूं, आपको मैंने पिछले वीडियो लेक्चर में भी बताया दो important work essay on man और एसे ऑन क्रिटिसिज्म के लिए जाने जाते हैं। इन वर्क के आगे ऐसे लिखा है, लेकिन ये दोनों ऐसे ना होके क्या हैं, पोएम हैं। अब मैं बढ़ता हूं डॉक्टर जॉनसन की ओर। डॉक्टर जॉनसन, डॉक्टर जॉनसन जो कि बिलोंग करते हैं एटीन सेंचुरी से, और English literature में 1745 से लेकर के 1785 तक का जो टाइम पीरियड है उसको हम लोग एज ऑफ जॉनसन के नाम से जानते हैं। और इन्होंने कहा था कि ये ऑथर थे, किस चीज़ के ऑथर थे, dictionary of the English language. ये इनका बहुत ही फेमस वर्क है, dictionary of the English language. ये पहली डिक्शनरी मानी जाती है English literature में, और ये कब कब आई थी, 1755 में आई थी। इसी के साथ साथ ये जाने जाते हैं एक अपनी बहुत ही फेमस पोएम जिसका नाम क्या है, London, L O N D O N, ये लंदन के लिए। और इसके साथ साथ the vanity of human wishes, ये भी इनकी एक बहुत ही फेमस पोएम है।
अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? The first English daily newspaper was, यानी पहला डेली English न्यूज़पेपर कौन सा था? ऑप्शन है the News Chronicle, the Daily Chronicle, the Morning Chronicle and Daily Courant. तो जो इसका सही आंसर है वो option number D, the Daily Courant पहला English न्यूज़पेपर था। इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, वो है which among the following was the first English newspaper in India. India की बात यहाँ पे कर रहा है कि इंडिया में पहला English न्यूज़पेपर कौन सा था? बंगाल गजट, दर्पण, केसरी और प्रभाकर। तो जिसका सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी बंगाल गजट। तो लर्नर्स, आप जब भी इस वीडियो को देख रहे हो तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और इसी के साथ साथ आप जो उसमें बेल आइकन बना है उसे भी दबाना आप ना भूलें। और तो चलिए लर्नर्स, thank you आज की वीडियो के लिए, और अब हम मिलेंगे अपनी एक नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के साथ।